आज का जो टॉपिक है वो है हेल्थ तैसा जितना मर्दी कमाल हो अगर आपको यह नहीं पता कि अपनी बॉड़ी को कर दो कर दो कि यह कोशिश करते तो है सुटी लड़कियां के वेट लौस वेट लॉस के उसके चकर में कि लक्राइफ और अन्दर की थे रहें बाहर से अपशेश्च रहें अंढ़ से पूरी तरह से हैं Bak तो आप रहे हैं मेरेको यह पूछना है पूछना है पूछना है तो अशने किसी इन्नेसेसरी तौपिक को जिस आपिक पे हम है उसी पर मेरोगी काया वाँ थोड़ा सी मुझा चलेगा या नहीं थोड़ा चल सकता है चल सकता है हाँ आप ही मेरा मुझा उड़ा सकते हैं यही तो आजी सेशन में होने वाला है कि ऐसा क्या होता है अभी आएंगे करके इसके उपर आएंगे मतलब भार से भी फिट और अंदर से भी फिट और सिर्फ इतना यह नहीं पूरी तरह से एक्टिव रखना है बॉड़ी को जब हमको बॉड़ी की जरूरत है किसी भी काम को करने के लिए जितनी देर के लिए तो बॉड़ी हमारा अगर बॉड़ी का वहाई पीछे पारा हुआ है तो इसा कैसे होगा पता ही है योगा और मैडिटेशन बोड दूर्ट थिंग्स आर इमपोर्टन ठीक है लेकिन योगा और मेडिटेशन बहुत बोरिंग हुए होता है क्या हम को प्राटिकल से लूशन निकालना है मेरे सेश अगर आप लोगों ने देखा होगा, मैं theoretical बातों में बिलीव नहीं करता हो, कि कहीं से कुछ पढ़ दिया और बोल दिया आपने सुना हाँ, सुनने में बढ़ा अच्छा लग रहा है, पता नहीं करें कैसे, इसमें कुछ नहीं पढ़ा है, प्राक्टिकल ही देखो, योगा इ किसे करें हैं कैसे आपको करके नहीं दिखाना है, वैसे हुछ अपने आस-पास मतलब आपने साथ लोगो के साथ खेल कि फ्रेंड के साथ खेल कर, और फिर एक दोनों पॉमपिटिशन लगा है तो योगा थोड़ा इंट्रस्टिंगगा कि इसमें आप कॉमपिटिशन को इन जो आपसे बेटर है फिर चाहे योगा में जिम में और आइरोबिक्स में किसी भी चीज में तो वो आपके लिए इंस्पिरेशन उसके साथ में जा करके चिपक जा चिपक चिपक जा मतलब जाब को बैसे नहीं इसके साथ में रहो थिक है अश्रील लोग लोता ऑगory आँ बोलता हूं नहीं कुछ और हिम निकाल लेते हैं उसके साथ में आप लग जाओ लग जाओ तो साल जो around मतलब उसके साथ में आप एक्सरसाइज करना शुरू कर दो ये योगा करना शुरू कर दो तो क्या होगा कभी आप आपका मन नहीं भी होगा तो वह आपको चार्जड़ अप करतेगा सर मेडिटेशन जहां तक है मेडिटेशन योगा इस गुड़ फर मेंटल अवेरनेस बट सर एक मोस इंपोर्टेंट चीज जो नोटिस की गई है प्रोपर नूट्रिशन की नॉलेज़ प्रोपर नूट्रिशन की नॉलेज़ इंडिया मी मोसली पीपल को है नी वाट लगी कितना भी पढ़ लगे, कितना भी कमा लेग, बट से नूट्रिशन की बात करो नहीं पता मेरी सिस्टर है, प्राक्टिसिंग नॉट्रिशनिस्त है उनसे मैं बात करता हूं मैं तो कैसा है अब उनका कैसी जल रहा है तो मैं चरस गांजा नहीं लेता हूँ, इस्ते रॉइट्स भी नहीं लेता हूँ, दारू भी नहीं पीता हूँ चमन प्राश लेता हूँ ये करी भाई ने बाद देशी अबाद देशी अबाद, चमन प्राश लेता हूँ सब इच बैंड? कुछ चीज़े आप चाइब तो अगर आप चाइब रहना तो चाहते हो लेकिन खा रहे हो इसा जिसके वजह से आप पड़े रहोगे तो अब आपके अंदर एक conflict create हो जाएगा mind के अंदर एक बड़ा अजीब सा conflict create होगा एक तरफ से आप active रहना चाहते हो दूसरी तरफ से आप खा ऐसा रहे हो जहां पर आप active रही नहीं सकते तो nutrition की knowledge बहुत ज़रूरी है क्योंकि अपनी body को fit रखने में 90% जो roll है अगर आप में से पूछोगे although it may look odd to you all 90% जो roll है वो है डाइट का और 10% है exercise का और यहां पर आप किसी से भी पूछोगे diet के उपर आपका क्या है अरे नहीं नहीं मेरे को पतला होना है मतलब लोग को एकी चीज़ पता है कि अगर मैं मोटा हूँ मुझे पतला होना है तो मुझे भागना है सब भाग रहे हैं खचर हो किसे ब्यारा वर्ड है यह खचर यह वाद नहीं हिलने वाला है समझ गए ना कि यह मेरी फर एक्जामपल के अब मेरी शादी हो रही है मेरी शादी में छे महिने रहे गए है मेरे को फोटो में अच्छा लगना है लड़की को सब आ करके बोलेंगे के बिटे दूला कहा है यह तो दूले का बाप लग रहा है अब क्योंकि एक मोटिवेशन आया बार से टार्गेट मिल गया गोल मिल गया चे महिने रहे गए अब उसको कोई तरीका पता ही नहीं है क्या करेंगा बागेगा पाग लोग तो छे महिने में तो पतला हो गया लिए छे महिने बात देखोगे तो अरज डबल पेले से भी पे कुछ खाया पिया कर मैंने आप वो तो सही कहने पीने के लिए आपको देखो ना पेट कमा पर जा रहा है पुचास-पचास साल की उबर में प्रेगनें लगती है लेडी क्या हो रहा है देखो जो साइंटिफिकली पॉसिवल नहीं वो भी पॉसिवल करके दिखा रहे हैं अ जो आने तोड़वा लगते हैं पेट में अब बढ़ा है अब हो तो सही कहने पीने के लिए छोड़ता ही नहीं आम जैसो के लिए तो हम ऐसी हो जाते हैं लोग जुंदगी में आगे बढ़न अबरन तो पेट आपड़ जाता है तो अब क्या है एक रास्ता यह होता है कि भा टॉर्चर कर रहे हो तो जो टॉर्चर बंदा होगा वो क्या करेगा वो कभी ना कभी तो जैसे अगर आप किसी बंदे को टॉर्चर करते रहो करते रहो क्या होगा एक दिन वो रिवोल्ट करेगा टॉर्चर के एक हाद है ना कब तक हद वो सहेगा यह सहेगी कभी ना कभी तो वो रिवोल्ट हो जाएगा, पलकी करेगा है, रिवोल्ट हो जाएगा, ऐसा ही होता है, डायटिंग आप करोगे, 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 एक स्टेज के बाद पर जा करेगा, सब चोड़ो, सब बेकार है, क्योंकि उसकी वजए से energy body के अंदर से निकल जाएगी, तो अगर हमको कम खाना भी है तो उससे आप हलका फुलका इदर उदर कर रहे हो तो ठीक है लेकिन अगर आपकी जरुवत है बॉड़ी की मानलो 1600 कैलरी की और आप सीधा हजार कैलरी पे आ गए एक दो दिन से उपर नहीं चल पाऊ गए उसके बाद में अंदर के सारे सिस्टम्स बिगड़ने लग जाएंगे अब आप बताना में सही कह रहा है गलत कह रहा हूँ जो लोग यह डाइटिंग करते हैं आप देखोगे उनकी स्किन लटक जाएगी यह वैसे तो पतले हो गए देखने में सीख्ची पहलवान लग रहे हैं लेकिन जो फैट है वो लटक रहा है मतलब पेट है ना उसके आसपास में आप देखोगे अगर ऐसे हाथ लगा करके अगर आप लड़के हो तो लड़के का हाथ लगा सकते हो लड़कियों के मत लगा है और वेट मशीन ते देख करें खुश हो रहे हैं लो नो कि मेरा वेट लॉस हो गया मेरा इतना किलो कम हो गया उतना किलो कि लो कम करना इंपर्टन नहीं आपैड सकते लिगका मैं गर्ण कर बचास मिनिट से खड़े हो इसी लेग उन आपको कहड़े रखा इसी थे ने मैं किया होता है नुटृटृशिशन अगर मैं नुटृषिशन का अब मैं इहां पर डिस्क्लीमर डालना चाहूंगा कि मैं को फुरफेशनल नहीं हूं मैं को जिस तरह कर रहा हूं मैं जिस तरह से फिट रहता हूं अधिवर हैं इप लिए शेयर और अपना एक्सपीरियॉं ग्रोटीन होना चाहिए लोग क्या गलती करेंगे फैट को ही निकाल देगे अपने गाहिट में से उससे क्या होगा आपका जो फेस उस ब्लोट चला जाएगा अभी आपको गलोड नजर आ रहा हो कि ऊऌगे वह उना फैट की वज़े से प्रोटीन की वज़ेसे नहीं है प्रो समझ गए तो हमको पता होना चीए क्या चीज से क्या होता है प्रोटीन से क्या होता है फैट से फैट बहुत जरूरी है हमारी बोडी के लिए एक लुब्रिकेंट की तरह वो काम करता है उसके अलावा जो पी स्किन है उसके लिए बहुत जरूरी है अंदर जो बोडी के मुझी होग निने क्यों है यह उसमी नहीं दुखार मैं तुकल से कुछा है अचा होता है तो उसमें पकोड़े तल्कर कि सुलूर कर दिया और उससे पुछार जाकर दूरकर सबसे बढ़िया कौन सा होता थे जो जो चड़ा है नेया नेया, extra virgin olive oil, सबसे बढ़िया होता है, वो लेकर गया है और उसमें पकोड़े तल करके खा रहे हैं, जबकि यह जो extra virgin olive oil होता है, वो cooking के लिए नहीं होता है, cooking के लिए जो हमारे Indian oils हैं, वो best है, mustard oil हो गया, अगर आपको pure कहीं से मिल जाए तो, उसके अलावा अपना desi ghee हो गया, वो कोई बुरा नहीं है, coconut oil is best, बहुत ही अच्छा है, तो nutrition का, अगर मैं आपको short में बताऊं, कि मेरा अगर daily routine क्या है, आप लोगों ने मेरी, वोली video देखी है, from illusion to reality, उसमें मैंने बताया थ है, अगर पूरा एक test होता है, उसको BMI test पोलते है, उसमें क्या होता है, उसमें क्या होता है, उसमें को पता लग जाता है, कि हमारी body में जो muscle percentage है, वो क्या है, फाट percentage है, वो क्या है, तो मेरी जो body है, उसमें fat percentage कम है, muscle percentage ज्यादा है, तो यह अच्छा होता है, अगर आपका weight अगर ऐसा रहेगा तो आपको माइंड भी अक्टिव रहेगा ब्रेन ऑप्टिमूम लेवल पर काम करेगा बॉडी में जो एनरजी है वो बनी रहेगी चलो मैं सुबह से स्टार्ट करता हूं सुबह से क्या रूटीन होना चाहिए सुबह उठते ही थोड़ा पानी गरम किया उसमें थोड़ा सा नीमूनी छोड़ा हनी डाला और पी उससे क्या हुआ एक बार को बाड़ी चार्जड अब हो गए अब जो भी मैं कह रहा हूं अब बाड़ी कैसे रियाक कर रहा है समझ गई है मलनना न्यूट्रिशन में और होड़ें नहीं है आपको समझना होता है अपनी खुद की जिसे मेरी बडूडी बट अच्छेसे रिस्पॉंड करती है उसके बाद में एपने जो पार दंग आ के सुबह के काम होते होा है तो प्रस उसके लिए best क्या है बनाना, simplest and easiest to eat in the morning, तो कि उस पर आप किसी की ओपर depend नहीं करते, अनार खाने लग गए तो हो गया काम आपका, लगे रहोगे ए गंड़े तक, ये काम दादी करे तो अच्छा लगता है, ये दादी नानी के लिए छोड़ दो, कि आज आनार खाने का बड़ा हमन है, ले बेटा में लगी हुए हूँ, स्वेटर बुन रही है और साथ साथ में ये, हाना, ये लेकिन हम लोग ये इतना patience नहीं है हमारे अंतर, तो मेरे लिए जो फेवरेट है इस बनाना, उसके साथ में थोड़े से ड्राइ फ्रूट्स खा लो, जिसे फ्रूट के साथ में अगर आपने थोड़े से बीगे हुए बडाम खा ली है, तो आप क्या हुआ, ये पूरी की पूरी एक मील हो गई, आपकी बॉड़ी को आइडिली हर तीन-तीन घंटे में एक मील चाहिए, ये हम नहीं करते हैं, क्या करते हैं, सुबह ब्रेकफास्ट किया, उसके बाद में सीधा लॉंच किया, कितने घंटे बाद उसके बाद में सीधा डिनर, और डिनर तक तक तो हम हपशी बन चुके होते हैं, मर रहे होते हैं, कि लाओ खाना लाओ, पांच मिनट भी लेट हो जाता है, तो पता नहीं क्या हालत हो जाती है, आपको कभी भी इतनी जादा भूख नहीं लगनी चाहिए, कि आप खाने के लिए पागल हो जाओ, ये इसका लॉजिक है, कि हर तीन दीन घंटे में थोड़ा-थोड़ा कुछ ना कुछ खाना है, उसके बाद में पाक चला गया, दस से पंदरा मिनिट वाक के लिए, अब वहाँ पर जाकर कि क्या करना है, वो अंदर से आ रहा होता है, कभी होता है कि बैठ करके अराम से लोगों को देख रहा हूँ, कौन क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, सिर्फ डीप ब्रीजिंग कर रहा हूँ, कभी है स्ट्रेचिंग कर रहा हूँ, मतलब कोई रूटीन नहीं है आप समाज़ें, रूटीन यह है कि मुझे डेली जाना है पंदरा मिनिट के ले लेकिन यह नहीं है कि वहाँ पर जाकर क्या करना है तो इससे क्या होता है कि वो बोरिंग नहीं होता कभी भी क्योंकि रोज कुछ अलग हो रहा होता है पर यही अगर मैं कहूं कि मुझे डेली पार्क में जाना पड़ेगा क्योंकि मुझे फिट रहना है इस सो बोरिंग, आपका मनी नहीं करेगा अलग देख रहा होता हूँ तो मुझे रोज मज़ा आता है, रोज में कुछ अलग देख रहा होता हूँ तो वहाँ पर एक पोल है, लाइट का पोल है, जहां पर वो जगह है, जहां पर कबूत्रोग ले दाने डालते है, उस पोल के ऊपर एक कील बैठी हूई थी देख रहा था, राम से वहाँ पर बैठा हूँ आप पर बैठा हूँ आप फिप्टी मिनिटेशन, आप समझ गए हैं, देखो क्या किया मैंने यहां पर, के हैर्थ को मेडिटेशन से लिंक कर दिया और पता भी नहीं लगा, मेडिटेशन क्या समझते हो आप लोग, कि आपको एक मंतर दे दिया और उसको जपे जा रहे हैं, वो मेडिटेशन है, मेडिटेशन का मतलब क्या है, ध्यान देना एक जगह पर, अपने थौट्स को देख लेना, मेडिटेशन है, अंदर गुसा उठ रहा है, उसको जान लेना, मेडिटेशन है, अंदर कुछ नेगेटिव फीलिंग्स, नेगेटिव एमोशन से रहे हैं, मालो आपका ब्रेक अप हो गया है, उसके बाद में हालत खराब ही पड़ी है, होता है, हाँ, अभी हुआ है, कहानि अभी है, हाँ, चल बोतल लेक आते हैं, एक की कपैसिटी उचे चार बोतल पी जाते हैं, तो उसक्त क्या कर सकते हो, एक उप्शन तो यह है, नशे में चले जाओ, बूल गया है, और उटी-चीधी हरकते करो, तो अब क्या हो रहा है, अब ध्यान से दूर जा रहे हो, दूस फेस भी कैसे करते हैं, मतलब देखो के अंदर चल क्या रहा है, इस सो इंटरस्टिंग, दिस रियल मेडिटेशन, रियालिटी और इल्यूजिन के बीच के डिफरेंस को समझना, अब मेडिटेशन है, थौट से एक इल्यूजिन है, यह हमको कब समझ आता है, दिखाऊ आपक अठिकल ही दिखाऊ, देखो, रियल मेडिटेशन समझो क्या होता है, अपने आपको बोलो, देखता हूँ मेरे माइंड में क्या थौर्ट चल रहे हैं, इतना सा बोल दो अपने आपको, बढ़ा इंटरस्टिंग कुछ होगा यहां पे, आप मुझे बताना, मैं नहीं पुरे ध्यान से देखो, बताओ क्या होता है, यह आप सबका experience है यह मैं बहुल रहा हूँ, ब्लैंक होगया, तो क्या हो रहा था, क्या experience आपका कह रहा है, जैसे ही आपने अपने thoughts को देखना शुरूर करा, तो thoughts, गायब जैसे ही आप उसको देखते हो वो गायब हो जाते है इसका मतलब क्या है thought is just an illusion देखता हूँ मैं अपने अंदर यंदर क्या बोल रहा हूँ बिना बोले कोई थौट नहीं होता है तो देखता हूँ मैं अपने अंदर यंदर अपने आपको क्या बोल रहा हूँ जैसे देखता हूं बोलना बंद जाता है सलजे यह meditation है यह आपको कोई सिखाएगा नहीं किसी बुक में नहीं मिलेगी इस तरह की meditation यह समझना परता है ऐसा इसलिए हुआ क्यों कि thoughts are just an illusion जैसे भूत जब भी आपको जिस भी भूत से डर लगता है अंधेरे से डर लगता है तो एक बार जाओ अंधेरे में जा करके देखो तो उस भूत के बारे में जो आप सोच रहे थे कि उस अंधेरे कमरे में वहाँ पर भूत होगा जब जा करके देखो कि कोई भूत नहीं मिलेगा मिल गया तो मिल गया तो या मिल गई तो ठीक है यह फटा फटा आगे बढ़ते हैं हेल्थ की ओपर वापिस से आते हैं मैं आपको अपना रूटीन के बारे में बता रहा था कि मैं क्या करता हूं और आपको अब इसको ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है इसको याद रखना है दूर्मी मेकैनिकल अबाउट एट कि वह करता है तो मैं भी यही करूंगा मैं भी यही करूंगी अपनी बॉडी को समझना है कि यह करने से आपकी बॉडी किस तरह से रिस्पॉंड कर रही है तो क्या किया फूर्ट काए उसके साथ में अबाद ने थोडे जर वॉड किया क्योंकि खाते एकड़ साथ एक्सराईज करते हैं तो थोड़ा असा अरामराम से वॉग किया उसकी भी कोई पैटन नहीं है कि रोज यही करना है कभी बैठा हुआ हूँ कभी मन कर रहा है तो प फकीर का फकीर नहीं हो कि इतने बज़े जाना है तो इतने बज़े जाना है इतने बज़े नहीं गया तो पता नहीं क्या हो जाएगा कभी जल्दी भी चला गया कभी लेट भी चला गया उसके बाद में क्या हुआ वापिस आया अपने घर पर आ करके योगा किया हरां बीस से योगा के साथ में मैंने कुछ और चीजे हैं उसको mix किया हुआ है मतलब basically महाँ पर क्या गड़ना होता है पहले muscles को stretch करना होता है उसके बाद में muscle की strengthening की कुछ exercises करनी होती है तो अपने घर में मैंने और देखता हूं अंदर क्या थाट चल रहा है जैसे भी आप लोगों ने देखा ता ना 10 मिनिट के लिए हमें पता तो ना चीए हमारे अंदर क्या चल रहा है आपको सब पता है कि बाहर क्या चल रहा है Whatsapp के ठ्रू, Facebook के ठ्रू, अपने दोस्तों के ठ्रू, āभी में अखवारों में आपको सब पता है कि दुनिया में क्या चल रहा है आपको पता है के आपकी लाइफ में क्या चल रहा है उसके बाद में किया breakfast at around 9 और 9.30 वहाँ पर भी कोई फिक्स नहीं है बट 9-9 के बीच में कर लेता हूं ब्रेकफास्ट मस् भी हवी वो सबसे हवी मील होनी चाहिए आपकी जादा खाने से आप यह मत समझो कि आप बोटे हो सही ना खाने से आप बोटे होते हो मैं बहुत जादा खाता हूं अगर आप कभी मेरी होता है तो मैं खुदी बना लेता हूं ऐसे डिली चंज होता रहता है कभी ब्राउन ब्रेड में पीनट बटर लगा त creator है ठीक है इस तरह हैं कभी पोहा ले लिया कभी बेसण का चीला ले लिया हम क्या कर रहे हैं हम को यह लग रहाए कि वहार की जो चीज़े हैं वह वह अ तो इसे मार्केटिंग हो रही है बड़ आपको अब ले सकते हो जिससे मसल्स बनती है जिससे हैर लेंट है के बशल सब कुछ ही लिंग है उससे बहुत जरूरी है प्रोटीन हमारी बाडी के लिए एक दिन में जितना आपका बॉडी वेट है उसके आसपास आपको प्रोटीन लेना उसके लिए भी लोग बोलते है प्रकुति थोड़ा सा इन दोनों को मिक्स कर दिया तो श्राइब हो गया चल रहा है काम का लगग रहा है तो इसके बाद में बारा बजे के आसपास 12 सवा बारा बजे के आसपास में आई टेक ए कन ए पल वह आपल मैं अपने साथ में एपने आफिस ले जाता हूं तो एक डबे में एपल डाला ले गया या कभी कोई दूसरा फ्रूट ले गया फ्रूट से क्या मिल रहा है? फाइबर मिल रहा है बॉडी के लिए क्या जरूरी है? सिर्फ काब, प्रोटीन और फैट जरूरी नहीं है फाइबर भी बहुत जरूरी है उसके बाद में लंच किया नियर अबाउट दो बजे के आसपस लंच में क्या करता हूँ? बहुत सारा सैलेड लेता हूँ यह हम गलती करते हैं, यह हम नहीं लेते हैं सैलेड में बैस किया है एक हीरा इससे बढ़िया कुछ नहीं है और किसी दिन आप घर पे हो, छुट्टी का देने तो मूली भी खा सकते हो आफिस में अवाइड करो तो साथ में थोड़ा सा मिक्स वेज ले लिया दो रोटियां, साथ में दो कटोरी दाल हो गई रोज अलग अलग टाइपी, दाल हो गई, कभी राजमा हो गया, कभी छोले हो गई, कभी, कुछ भी, रोज अलग अलग उसके बाद में पांच बजे के आसपास में अखरोट खाली है, चार पांच बहुत जादा नहीं खाने आए यहाँ पे पांच बजे, यह सिर्फ इसलिए है कि एक बार आप फिल अप हो जाओ, माइंड को क्या सिंगनल मिल रहा है, कि मुझे कुछ मिलता जा रहा है, I'm not craving, आपका जो माइंड है, वो automatically ऐसी प्रोग्राम हो जाएगा, कि यह जो बंदा है, यह मुझे कभी भूका नहीं मरने देग आपके माइंड को पता होता है, नहीं तो अगर माइंड को यह लगा, यह तो मुझे भूका मारता है, लँज करता है, उसके बाद मैं 8 गंडे तक खाता ही है, तो वे माइंड क्या करेगा, बाडी में फैट को प्रिजर्व करना कि शुरू करते हैं, तो आपको समाह नहीं वह पतला होना किसी काम का नहीं है, वही से मैंने सेशन को शुरू किया ना, कि एक है अब भार से दिखो, एक है अंदर से फिट हो, और अक्टिव भी हो, उसके बाद में क्या किया, डिनर का जितनी जल्दी करो उतना बेटर है, मैं साथ मेरे से पहले कर लेता हूँ, डिनर जो है, वो सबसे हलका होना चाहिए, आपका जो भी फिटनेस लेवल है, उसका डिरेक कनेक्शन डिनर से है, इसके एक कहवत भी है, मेरे को एक्जैक्लि दावत है, यहां पर लोग सबसे बड़ी गलती कर रहे है, इससे डिरेक्ली करेक्शन है आपकी हेल्थ का, डिनर लोगों का सबसे हेवी हो रहा है, और सबसे लेट हो रहा है, मैं क्या रहा हूँ, दिनर जल्दी से जल्दी, और लाइट से लाइट, तो अब आप क्या कर सकत रातों दूद्धी सकते हो दूद्धी पीते हैं तो बढ़िया हो गया भूक लगए तो एक गिलास की पिजाए दो गिलास दूद्ध पीजाओ गरम रातो वही दिकत नहीं है इतनी गैलरीज नहीं है में शुगर के अंदर आरी है कैलरीज दो चमध भरके डालती मालों 15 ग्रा वाइट सॉल्ट, वाइट ब्रेड, तो ये वाइट से थोड़ा सा दूर रहो, तो बजाए चीनी डालने के, और चीनी से आपको एकदम से एनरजी मिली और एकदम से एनरजी गिरी, आपको क्या चाहिए, पूरी रात आप ठको नहीं, सुबह फेश उठो, तो एक गिलास के ब बाड़ी अल्टीमेलि उसको एनरजी में ही कनवर्ट करती है, तो एक तो है कि आप सुगर से एनरजी लो, एकदम से एनरजी मिलीगी, एकदम से एकदम से गिरेगी, फिर आपको भूख लग जाएगी, फिर चिप्स खा रहे हो, ये खा रहे हो, उल्टे-सीती चीज़ खा पीलिया अतम पेटफ फुल शती ही गई बनकि उससे कम गई समझ गई की First बहुत बढ़िया होता है राथ को बोडे लीजिवी खाना अच्छा को प्रोटीन लेते हो तो उससे एक और बेनेफिट क्या होता है तो नीन अच्छी आती है और दूसरा जो सबसे बड़ा बेनेफिट होता है सुबह आप पूरी एनरजी के साथ उठते हो यह पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हमारा तयार हो गया इसमें फाइबर भी आ गया पानी टेस्ट में करना है कहीं पर भी है आप समझ गए टेस्ट भी वहीं का वही रहा खाया भी पूरा बहर करके एक मिनिट के लिए भी में भूका नहीं होता हूं पूरा दिन में समझ गए कोई डाइटिंग नहीं है यहाँ पर धीरे खाना है इमने पहले भी डीपली टच किया पूरा बहरा खाया गाई भी गए क्या होता है कि पहले तो समझ न अपड़ता है कि आओods मेरे लोट पलता है कि दिरे खुत लाए डाद अशभक जाति है तो मेरी आदत भड़ गई है धिरे घासिकंटगीज साब तो मेर spécial लाग यहाure 一 मृआओ प्नेग पढ़ देस कर दो कर दो